NEET की तैयारी कर रही बैराड़ की छात्रा का कोटा में अपहरण, पिता को हाथ पैर बंधे फोटो भेजे, तीस लाख की फिरौती मांगी। कोटा से NEET की तैयारी कर रहे shivpuri जिले के बैराड़ की स्टूडेंट छात्रा का अपहरण कर लिया गया। बदमाशों ने उसके पिता के व्हाट्सएप नंबर पर इसकी जानकारी दी, साथ ही लड़की की फोटो भी भेजी। उसमें लड़की के हाथ पैर और मुंह बंधे हुए हैं। छात्रा को छोड़ने के एवज में तीस लाख रुपए की फिरौती मांगी गई। छात्रा के पिता shivpuri के बैराड़ थाना क्षेत्र में रहते हैं। कोटा पुलिस मामले की पड़ताल में जुटी हुई है। shivpuri एसपी अमन सिंह राठौड़ ने मामले की जानकारी लेने और सहयोग की बात कही है। जानकारी के मुताबिक बैराड़ में लाड लखेश्वर स्कूल के संचालक रघुवीर धाकड़ की बेटी काव्या धाकड़ 20 वर्ष सितंबर 2023 से कोटा में रहकर NEET की तैयारी कर रही थी। सोमवार की दोपहर तीन बजे रघुवीर के मोबाइल पर एक व्हाट्सएप मैसेज आया। इसमें छात्र के हाथ, पैर और मुंह बंधे हुए फोटो थी। कुछ फोटो में छात्रों के चेहरे पर खून भी दिख रहा था। फोटो भेजने वाले ने मैसेज में लिखा कि रघुवीर की बेटी को किडनैप कर लिया गया है, उसे जिंदा छोड़ने के एवज में तीस लाख रुपए की फिरौती मांगी गई। उसने बैंक खाते की डिटेल भी भेजी और सोमवार शाम तक रुपए जमा करने को कहा है। पिता ने इतने रुपए नहीं होने और बंदोबस्त करने का समय देने की बात कही तो मैसेज भेजने वाले ने छात्रा को मारने की धमकी दी। छात्रों के पिता रघुवीर धाकड़ ने बताया कि कोटा पुलिस ने रात तीन बजे मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस बेटी की तलाश में जुटी हुई है। रघुवीर धाकड़ ने बताया, दो साल पहले बेटी इंदौर में रहकर NEET की तैयारी कर रही थी, जहां पोरी अनुविभाग क्षेत्र के जरिया खेड़ा गांव के रहने वाले रिंकू धाकड़ ने बेटी को परेशान किया था। इसकी शिकायत इंदौर पुलिस में दर्ज कराई थी। इसके बाद बेटी के नंबर पर अनुराग सोनी और हर्षित नाम के लड़कों से उसे धमकी मिलने लगी थी। इसके बाद बेटी को इंदौर से वापस shivpuri बुला लिया था। बेटी छह माह तक shivpuri रही। इसके बाद उसे NEET की तैयारी के लिए कोटा भेज दिया था। रघुवीर ने रिपोर्ट में पुलिस को बताया कि बेटी को सितंबर 2023 में कोटा छोड़कर गए थे। विज्ञान नगर इलाके में स्थित एक कोचिंग संस्थान में उसके एडमिशन करवाया था। इसी इलाके में उसे रूम भी दिलवाया था। आखिरी बार बेटी दीपावली पर घर आई थी। उससे रोज फोन पर बात होती थी। रविवार रात को भी बेटी की उसकी मां से बात हुई थी, तब उसने एग्जाम देकर आने की बात कही थी। बैराड़ से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।